नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg। दोस्तों, अक्सर लोगों की शिकायत होती है बरकत नहीं हो रही है, क्या करें, हर कार्य में बाधा आ रही है, क्या करें, बच्चे ठीक से शिक्षा नहीं पा रहे हैं, शादी ब्याह नहीं हो रहा है, बहुत दिनों से घर में शुभ मांगलिक कार्य नहीं हो रहे हैं, क्या करें। चलिए हम बतलाते हैं आपको। आप अपने घर को अपने भाग्यवर्धक बनाइए। मुख्य द्वार के आसपास बेल का पेड़ लगाइए। केले का पेड़ मुख्य द्वार के पास बिल्कुल भी ना लगाएं, किसी कीमत पर भी ना लगाएं। इसके साथ ही हर सोमवार के दिन आम का बंधनवार लगाएं, यानी आम के पत्तों का आपको बंधनवार लगाना है और हर सप्ताह चेंज करना है। अशोक के पत्तों का भी आप बंधनवार लगा सकते हैं, इससे भी घर में बरकत आती है। और साथ ही साथ दोनों साइड आप मुख्य द्वार के स्वास्तिक बनाएं। घर के अंदर की ओर से गणेश जी की तस्वीर लगाएं, जैसे उनका पीठ बाहर की ओर रहे, क्योंकि गणेश जी के पीठ में दरिद्रता का वास होता है। अब हम बात करते हैं क्या रखने से बरकत हो। निगेटिव ऊर्जा को जो वास्तु दोष बढ़ा रहा है उसे तुरंत बाहर करें, भले ही वो कितना भी कीमती वस्तु क्यों ना हो। कहते हैं ना कि सजीव निर्जीव दोनों ही वस्तु का पैरा होता है। कौन सी वस्तु शुभ है, कौन सी अशुभ, आइए बताते हैं। दोस्तों, इसका सभी कोई लाभ उठाइए। हम चाहते हैं सभी व्यक्ति सुखी रहें, अच्छे से रहें। लोग बेकार के सामान छत पे रख देते हैं, पर आप ना रखें, इससे आपके भाग्य में अवरोध पैदा होता है। छत को पूरी तरह साफ सुथरा रखिए। साथ ही फटा पुराना वस्त्र ना पहने, सिलकर भी आपको नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि ये आपके शरीर संबंधी दोष पैदा करता है। आपके शुभ ग्रह जो आपके ऊपर विराजमान है वो दूषित होते हैं। सिलकर पहन लेते हैं पर ना पहने, ये भी आपके दोष को बढ़ाएगा और भाग्य में राहु अवरोध पैदा करेगा, शुक्र को पीड़ित करता है। स्वच्छ और साफ सुथरे कपड़े पहनिए, फटा कपड़ा रफू करके भी ना पहने। आप कपड़े को कुछ और यूज कर लें अगर वो नया है तो। चप्पल भी टूटने पर आप पैबंद लगाकर ना पहने, उसे हटा दें शनिवार के दिन टूटी हुई चप्पलें। भाग्य में ये सारी वस्तु अवरोध पैदा करता है। अंदर के दोष को भी दूर करना चाहिए, जैसे आप अपने कर्म अच्छे रहें, अच्छा सोचिए, अच्छा बोलिए। अपने घर में महाभारत की चित्र तो बिल्कुल भी ना लगाएं, ना ही रोती हुई स्त्री का, और ये वास्तु दोष पैदा करता है। अपने धर्म के हिसाब से आप देवी देवता का चित्र लगाएं, लेकिन पूरी घर में आप भगवान के तस्वीर ना लगाएं। आप तस्वीर में जैसे राम दरबार का तस्वीर तो ज़रूर ही घर में लगाना चाहिए, हर हिंदू को लगाना चाहिए। डूबते हुए सूर्य का फोटो कभी ना लगाएं और बिना कपड़े वाली महिला की तस्वीर भी ना लगाएं, वरना शुक्र पीड़ित होगा और चरित्र दोष भी पैदा हो सकता है।
भगवान का एक नियत स्थान है और वह है उत्तर पूर्व का कोण, ईशान कोण। इसे हमेशा साफ सुथरा रखें और हल्का रखें। यहाँ पे आप भगवान का पूजा कर सकते हैं, पर मंदिर आप भारी भरकम घर में ना बनाएं, इससे भी दोष पैदा होता है। पूजा स्थान पर मूर्तियाँ ना रखें, आप तस्वीर की पूजा करें। दीपक आप आपके वास्तु दोष दूर करने के लिए आप साउथ की तरफ एक दीपक जलाइए रोज शाम में, या फिर आप लाल कलर का बल्ब वहाँ पे लटका दें, परमानेंट जलता रहे, या फिर लाल पर्दा लगा दें, इससे भी काम चल जाएगा। इस अग्निकोण को बैलेंस रखेगा। रात में आप ज़्यादा देर तक ना जगें और इससे बृहस्पति कमज़ोर होता है। सुबह साथ ही बहुत सूर्योदय के समय उठ जाइए, स्नान वगैरह कर, करने के बाद ही रोज़मर्रा के कार्य कीजिए। झाड़ू झाड़ू वगैरह लगा के नाश्ता खाना खाने के बाद बहुत कोई होते हैं सो गए निश्चिंत से शाम में नहाएंगे, आप ऐसा ना करें वरना बरकत नहीं होगी। दिन में सोना एकदम नहीं चाहिए, कम से कम घर की लक्ष्मी को तो बिल्कुल भी नहीं, वरना लक्ष्मी जी रुष्ट हो जाएगी। घर की स्त्रियों को आप सम्मान दीजिए, हमेशा अच्छा बोलें, अच्छा सोचें, इससे घर की जो तरंगे हैं वो बेहतर होंगी। पूजा पाठ कीजिए, मंत्र जपिए, अगर नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, सुबह शाम आप भजन के ऑडियो चला दें, पाँच मिनट दस मिनट, इससे भी काम चल जाएगा। और इसके साथ ही आपके घर के दक्षिण तरफ गड्ढे नहीं होने चाहिए, पानी के स्रोत भी नहीं होनी चाहिए इस ओर। और पश्चिम दक्षिण दिशा में आप खिड़की ना ही रखें, दरवाज़ा ना रखें तो अच्छा है। अगर दिक्कत है तो आप रखिए, पर खोलिएगा मत, शायद ही कभी खोलें, वरना आपके वास्तु दोष पैदा होगा। आपको खिड़की दरवाज़ा रखना है तो पूरब या उत्तर की तरफ रखिए। और चप्पल जूते भी यहाँ वहाँ बिखरा कर घर में नहीं रखना चाहिए, एक जगह व्यवस्थित करके रखें। और टूटे हुए कप वगैरह यूज ना करें। ऊन के गोले जो आप बहुत कोई होते हैं, ऊन के गोला बना लिया, धागा का गोला बना के रख लिया, या फिर रस्सी का गोला बना के घर में रखा, ये सब चीज़ मत रखाइए रखिए, वरना आपकी किस्मत बंधी रहेगी। शनि अशुभ होता है। पुराना लोहा कबाड़ी वगैरह भी रखने से, टूटी हुई कुर्सी टेबल घर में ना रखें, ना ही किसी से फर्नीचर गिफ्ट में ले, वरना बरकत ना होगी। धन्यवाद।